आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक शख्स को देख रहे होंगे और इनका नाम है zoramthanga. ये वर्तमान में mizoram राज्य के चीफ मिनिस्टर हैं, यानी कि मुख्यमंत्री हैं। कुछ और पिक्चर देख लीजिए। और आज की इस क्लास में हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे। और इनके बारे में जानने से पहले एक बार mizoram को देख लीजिए। देखिए ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप देखेंगे ये mizoram आपको देखने को मिलेगा। आइजोल इसकी राजधानी है। इसकी सीमा मणिपुर, असम, त्रिपुरा से लगती है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा देखें तो बांग्लादेश और म्यांमार से लगती है। आप देखेंगे कि 21 जनवरी 1972 में इसे केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था। पूर्ण राज्य का दर्जा 20 फरवरी 1987 में दिया गया था। mizoram में आप देखेंगे 40 सीटें हैं विधानसभा में, राज्यसभा में एक सीट देखने को मिलेगी, लोकसभा में एक सीट है। और अगर हम लोग mizoram के क्षेत्रफल की बात करें तो इक्कीस हजार इक्यासी वर्ग किलोमीटर में आपका mizoram फैला हुआ है। इनका नाम क्या है? zoramthanga. और इनका जन्म कब होता है? 13 जुलाई 1944 में इनका जन्म हुआ था। कहाँ? चंपाई में इनका जन्म हुआ था। पिता का नाम दारफुंगा और आप देखेंगे कि माता का नाम वंच नुआई चिंगी इनकी माँ का नाम है। और जीवन साथी यानी कि पत्नी का बात करें तो आप देखेंगे रुनई हंसगी इनकी पत्नी का नाम है। एक पुत्र है और एक पुत्री है। और चीफ मिनिस्टर साहब पढ़े लिखे भी हैं, आप देखें डिग्री, डिग्री हासिल किए हुए हैं और राजनेता हैं, पॉलिटिशियन हैं, राजनीति करते हैं। इनकी पार्टी का नाम है Mizo national front, MNF के नाम से भी जानते हैं इसे आप लोग। इसकी स्थापना हुई थी 1961 में। और आपको बता दूं कि कभी zoramthanga खूंखार उग्रवादी भी हुआ करते थे। मार्च 1966 में लाल डिंगा की अगुवाई वाली नेशनल मिजो फ्रंट ने भारत से आज़ादी की घोषणा कर दी थी और नेशनल मिजो फ्रंट को लगा था कि सरकार राज्य में आए काल से ठीक ढंग से निपट नहीं पाई और निष्क्रिय रही है। 1986 में सरकार और एमएनएफ के बीच mizoram पीस डॉक्यूमेंट पर साइन किए गए और zoramthanga 1966 में एमएनएफ से जुड़े थे। और इस दौरान आप देखिए एमएनएफ एक भूमिगत संगठन के तौर पर काम कर रहा था और इस संगठन में रहते हुए 1966 से 1986 तक करीब 20 साल तक वो अंडरग्राउंड रहे। हाल ही में उन्होंने ऑटोबायोग्राफी में इसका जिक्र भी किया था। zoramthanga भारतीय सेना के खिलाफ गुरिल्ला वॉर में भी शामिल रह चुके हैं और आप देखिए 28 सालों से एमएनएफ के अध्यक्ष भी हैं। zoramthanga 1989 में ही हुए विधानसभा चुनाव में चंफाई सीट से विधायक चुने गए थे। और अगर आप देखेंगे, आपको अगर विधायक बनना है ना, एमएलए का चुनाव लड़ना है, तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई, कभी तक आप लोग चुनाव लड़ सकते हैं। और एमएलए का चुनाव, विधायक का चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल होगी तो आपकी वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा और आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। फिर आप देखिए 1990 में लाल डिंगा की कैंसर की वजह से मौत हो गई थी और इसके बाद zoramthanga को एमएनएफ का अध्यक्ष बनाया गया था। वो आज तक इस पद पर बने हुए हैं। zoramthanga के नेतृत्व वाले एमएनएफ ने उन्नीस में राज्य विधानसभा चुनाव में जीत दर्ज की। उन्होंने 2003 के राज्य विधानसभा चुनाव में सत्ता बरकरार रखी और वो मुख्यमंत्री बने रहे। उनकी पार्टी को 2008 के चुनाव में करारी हार झेलनी पड़ी और यह पार्टी केवल तीन सीटों तक ही सिमट कर रह गई थी। zoramthanga दोनों सीटों पर हार गए थे। zoramthanga चाहते थे कि उनकी biography पर हॉलीवुड फिल्म बने। वहीं साल 2013 के चुनाव में भी इनकी पार्टी मिजो नेशनल फ्रंट को हार देखने को मिली थी। साल 2018 में mizoram में हुए चुनाव में मिजो नेशनल फ्रंट को फिर से जीत दर्ज हुई, हासिल हुई, जिसके बाद राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में वो बने थे। फिर आप देखें 2023 में चुनाव होता है। चुनाव के बाद मिजो नेशनल फ्रंट ने राज्य सरकार, राज्य में सरकार बनाई और जिसमें जोर zoramthanga मुख्यमंत्री बने। कहाँ के? mizoram के। तो ये शॉर्ट biography आप लोग कह सकते हैं, एक शॉर्ट जानकारी कह सकते हैं, mizoram के मुख्यमंत्री zoramthanga की जानकारी है उनके बारे में। आगे राजनीतिक सफर क्या रहता है ये तो आने वाला वक्त ही बताता है। इसके लिए अच्छी बात रहती है कि आप लोग न्यूज़ देखते रहा करिएगा, न्यूज़पेपर पढ़ते रहा करिएगा। आजकल तो आपके पास सोशल मीडिया का ज़माना है, तो आप लोग जानकारी सभी के बारे में इकट्ठी रखे रहते हैं।